हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक बहुत ही एक्साइटिंग टॉपिक के बारे में जो कि है Bartending. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Bartending होता क्या है, कैसे आप एक Bartender बन सकते हो, क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी Bartender बनने के बाद और साथ ही साथ कितना कमा लोगे। तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और साथ ही साथ वीडियो को अभी लाइक कर दो बिकॉज ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Bartending होता क्या है। तो Bartending जो शब्द है आपका वो निकला है बार से। बार का मतलब I am sure mostly लोगों को पता होगा, मतलब जहाँ पे alcoholic and non alcoholic beverages की सर्विस होती है, यानी कि आपका बियर, विस्की, वोडका, टकीला जैसे बहुत सारे अल्कोहलिक बेवरेजेस और जूसेस वगैरह, मिक्स ड्रिंक्स, सब कुछ आपका यहाँ पे सर्व होता है। Now Bartending का मतलब केवल यही नहीं होता है कि आपको एक बॉटल खोली, एक ग्लास में वो ड्रिंक डाली और सर्व कर दी, इट्स नॉट लाइक दैट। उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें जो आप करते हो, लाइक आप मिक्स ड्रिंक्स बनाते हो, कॉकटेल्स एंड मॉकटेल्स, साथ ही साथ फ्लेयरिंग करते हो, जगलिंग करते हो, साथ ही साथ आप, अ, फायर करते हो बहुत सारी ड्रिंक्स को। तो ये सारी चीजें आप करते हो सो that एक इन्वायरमेंट क्रिएट कर सको एक गेस्ट के लिए और उसका जो डे है वो और भी ज्यादा मजेदार बना सको। क्योंकि एक बार में, एक डिस्कोथेक, एक पब में लोग इसीलिए जाते हैं क्योंकि वो वहां पे इंजॉय करना चाहते हैं, अपने दिन को और बढ़िया बनाना चाहते हैं, फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, किसी के साथ भी वो जा रहे हो। और इसीलिए आप ये सारी चीजें करते हो, लाइक फायरिंग अ ड्रिंक, जगलिंग, फ्लेयरिंग, ताकि सामने वाला जो गेस्ट है वो बिल्कुल उसका माइंड ब्लो हो जाए। यानी कि एज अ Bartender आपको वो नाइट लाइफ देखने को मिलेगी जो शायद आपने अभी तक देखी भी नहीं होगी। और बेसिकली बाकी जगह अगर आप देखो कि जो भी आप सर्विस रेस्टोरेंट्स में होते हुए देखते हो या कहीं भी होते हुए देखते हो, काफ़ी फॉर्मल तरीके से होती है, लेकिन बार में स्पेशली जो डिस्कोथिक्स होते हैं, पब्स वगैरह होते हैं, वो काफ़ी इनफॉर्मल तरीके से सर्विसेज हो रही होती है। यानी कि आप किसी को ड्रिंक्स वगैरह सर्व करोगे तो आपको बहुत फॉर्मल होने की भी जरूरत नहीं पड़ती, आप बहुत सारी चीज़ें वो कर सकते हैं जो आप नॉर्मल एज अ HOTELIER नहीं कर सकते हो। लाइक कई होटल्स आपको बियर्ड रखना अलाउ कर देते हैं, कई होटल्स आपको, अ, अच्छे लंबे बाल रखना अलाउ कर देते हैं, अ, पियर्सिंग अलाउ कर देते हैं, टैटूज अलाउ कर देते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको इसमें अलाउ हो जाती हैं, क्योंकि एक बहुत ही फ्लैम्बॉइंट जॉब है, बहुत ही ज़्यादा आपको इसमें स्टाइलिश दिखना जरूरी है, वेर एज बाकी सारे डिपार्टमेंट में शायद ये आपको अलाउ ना हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके पास है मौका बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट को देने का। तो अगर आप क्लास सेवन से क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स जो कि I I T, J E E, NEET, U G etcetera etcetera की तैयारी कर रहे हैं, उनके पास ये मौका है एक आवर का फ्री मॉक टेस्ट देने का, जो कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को होगा, यानी कि आज की डेट को। इस स्कॉलरशिप टेस्ट में पार्टिसिपेट करने वाले सभी स्टूडेंट्स को एक मौका मिलेगा स्कॉलरशिप पाने का या फिर जीतने का, free MacBook, iPhone, Amazon Echo जैसे बहुत सारे रिवॉर्ड्स, एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स जीतने का। साथ ही साथ detailed score card and video solution analysis भी अवेलेबल होगा आफ्टर द टेस्ट। इससे आप अपनी रैंक और अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हो। थर्टी मिनट्स का प्रैक्टिस टेस्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। साथ ही अगर आप CBSE board, MH board, ICSE, ISC, Tamil Nadu board, किसी भी बोर्ड से, इन सारे बोर्ड से बिलोंग करते हो तो आपको ट्वेल्व मंथ के सब्सक्रिप्शन के ऊपर टू मंथ्स का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। सो अनअकैडमी के इस सब्सक्रिप्शन में आपको मिलने वाला है live classes in Hindi and English by top educators, Doubt solving sessions, audio features के through you can raise your hand and ask your doubts, PDF notes, live test and quizzes with analysis and your performances, recording of all live classes, all contents and subjects under one subscription, जो कि मुझे सबसे इंपॉर्टेंट लगा, यानी आप कोई सा भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो वो सब आपको एक सब्सक्रिप्शन के अंदर मिलेगा। सो यार इंतजार किस बात का, ये बहुत ही एक एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटी है जो कि आप अचीव कर सकते हो, अभी ग्रैब कर सकते हो। सारे के सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और उसमें आप अगर मेरा कूपन कोड लगाएंगे जो कि HOTELIER है, यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा, नीचे भी मिल जाएगा, वो अगर आप लगाते हैं तो आप अनअकैडमी को अनलॉक कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। सो प्रोडिजी एग्जाम के लिए एनरोल करने के साथ साथ मेरे इस कूपन कोड को लगाने पर आपको 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। नाउ अब बात कर लेते हैं कि कैसे आप एक Bartender बन सकते हो। तो देखो यार, Bartending जो एक जॉब है, सबसे पहले मैं बता दूं, ये एक स्किल्ड बेस्ड जॉब है, यानी कि जितनी अच्छी आपकी स्किल्स होंगी, जितने अच्छे से आप एक ड्रिंक बना सकते होंगे, उतने अच्छे Bartender आप कहलाओगे। जितनी अच्छी आपके अंदर शोमैनशिप है, लाइक आप जितनी अच्छी फ्लेयरिंग कर लेते हो, जगलिंग कर लेते हो, फायर वायर कर लेते हो, कुछ नया करके दे सकते हो, उतना अच्छा आपका Bartending Career हो सकता है। क्योंकि Hotel Industry में लोअर लेवल पे, यानी कि जो एसोसिएट लेवल, स्टाफ लेवल पे केवल दो ही जॉब हैं जो कि स्किल्ड जॉब में आती हैं। एक तो होता है आपका शेफ, दूसरे होते हैं आपके बारटेंडर्स, यानी कि शेफ भी जो होते हैं आपके बहुत ही हाईली स्किल्ड होते हैं, उनको पता होता है कि कौन सा इंग्रेडिएंट डालने में क्या चीज़ बन जाएगी और किस तरीके से उनको सारी चीज़ें बनानी है, तभी जाके वो एक अच्छा प्रोडक्ट बना पाते हैं, एक अच्छा फूड बना पाते हैं। उसी तरीके से एक Bartender को भी अपने इंग्रेडिएंट्स की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, वो सब चीज़ों के बारे में पता होना जरूरी है, तभी जाके वो एक अच्छा Bartender कहलाएगा और एक अच्छी ड्रिंक बना पाएगा। सो, इसी से बात आती है कि आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए अगर आपको एक Bartender बनना है। तो सबसे पहले देखो यार, आ, ये स्किल बेस्ड जॉब है, ठीक है ना। आप जो Hotel Management करते हो उसमें एफ एन बी सर्विस जो डिपार्टमेंट होता है या F and B service, food and beverage service जो सब्जेक्ट होता है, उसी के अंडर में एक सब डिपार्टमेंट की तरह Bartending आता है। जिन लोगों को एफ एन बी सर्विस या बाकी सारे डिपार्टमेंट्स और सब्जेक्ट्स के बारे में नहीं पता, वो आई बटन में जाके क्लिक कर सकते हैं, वहां पे आपको सारी डिटेल वीडियोस मिल जाएंगी। नाउ Hotel Management में क्योंकि बहुत सारे ब्रॉड टॉपिक्स होते हैं जिसमें आपका F and B service, food and beverage service भी कवर करना, housekeeping, front office, food production भी कवर करना है, तो फूड एफ एन बी सर्विस के अंदर Bartending उतना कवर नहीं हो पाता है, बट डेफिनेटली आपको बहुत सारी बेसिक नॉलेज यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाती है। लाइक अल्कोहलिक ड्रिंक्स कैसे बनती हैं, कैसे कैसे कॉकटेल्स बनती हैं, किस किस तरीके से किसी भी अल्कोहलिक ड्रिंक या नॉन अल्कोहलिक ड्रिंक का प्रोडक्शन होता है, वो सारी चीज़ें आपको Hotel Management में सिखा दी जाती हैं। But yes, advance level of knowledge अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको धीरे-धीरे स्किल्स अपनी सुधारनी पड़ेंगी। तो अब बात आती है कि आप Hotel Management करने के बाद Bartender कैसे बन सकते हो। तो देखो यार, सीधे Bartending की जॉब मिल जाना थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, बिकॉज आपको उस लेवल का नॉलेज और उस लेवल की स्किल्स नहीं होती हैं आपके अंदर।
Hotel management करने के बाद। तो इसलिए जब आप पहली जॉब अब आप अपनी food and beverage service department में कर रहे होंगे तो उसमें ही अगर आप अपनी स्किल्स को सुधार पाएँ और वहीं पे आप अपनी bartending स्किल्स को दिखा पाएँ तो डेफिनेटली आपके चांसेस हो जाते हैं कि आपको बार में ट्रांसफर मिल जाएगा और वहाँ से आप अपने bartending Career की शुरुआत कर सकते हैं, धीरे धीरे सीखते हुए और आगे बढ़ सकते हैं। या फिर Hotel Management करने के बाद आप एक शॉर्ट टर्म कोर्स bartending के ऊपर कर सकते हैं, जिसमें आपकी bartending के ऊपर कोर नॉलेज दी जाएगी। बेसिक नॉलेज आपने ऑलरेडी Hotel Management में ले ली होती है, साथ ही साथ बहुत सारी कोर लेवल ऑफ नॉलेज होती है जो आपको प्रोवाइड करी जाती है, अलग-अलग ड्रिंक्स बना के सिखाई जाती हैं, उसका कोर्स आप कर सकते हैं, जिससे आपको एक अपर हैंड मिलेगा उस इंसान के ऊपर जिसने केवल Hotel Management करा है या फिर जिसने कुछ भी नहीं करा है, क्योंकि आपके पास वो थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज होगी जिसके आप ऊपर आप कैपिटलाइज करके और अपनी स्किल्स को सुधार सकते हैं और अपनी bartending स्किल्स को सुधार के बार में जॉब कर सकते हैं। अब बात आती है कि क्या स्कोप है bartending का, क्या स्कोप आप बेसिकली आपका है, जॉब्स क्या क्या अवेलेबल होती हैं इंडिया और अब्रॉड में, आपको जॉब मिलती भी है या नहीं। तो स्कोप की मैं बात करूं तो यार एक चीज मैं आपको सिंपली बताऊं, एक अच्छा Bartender मिल पाना जिसके अंदर सारी क्वालिटीज हो, फ्लेयरिंग भी आती हो, जगलिंग भी आती हो, आपका अच्छी ड्रिंक्स बना ले, इनोवेशन कर पाए, ऐसा Bartender मिलना बहुत मुश्किल होता है। तो इसी से आप समझ सकते हैं कि bartending में कितना सारा स्कोप आपके लिए निकल के आ जाता है अगर आप इन सारी चीजों को एकदम परफेक्ट कर लें तो। यानी इंडिया में तो आपको स्कोप मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपको अब्रॉड में भी बहुत सारा स्कोप है। गल्फ कंट्रीज हो गए, आपका यूरोपियन कंट्रीज हो गए, किसी भी कंट्री में आप चले जाओ आपको वहां पे स्कोप मिल जाएगा। बिकॉज अगेन शेफ की तरह ही लोअर लेवल पे bartending is a skill based job. इसी के अलावा एज अ Bartender ही नहीं, आप एज अ मिक्सोलॉजिस्ट भी कहीं पे काम कर सकते हो, यानी कि आपको मिक्सोलॉजी का अलग-अलग ड्रिंक्स को मिक्स करके एक नई इनोवेशन करने का एक बहुत अच्छा अगर आपको आइडिया बन जाता है तो आप एक मिक्सोलॉजिस्ट भी काम कर सकते हो कंपनीज के साथ। साथ ही साथ आप उनके ब्रांड एम्बेसडर बन सकते हो, लाइक बकार्डी हो गया, मोनिन हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारे ब्रांड्स हैं जिनके आप ब्रांड एम्बेसडर बन सकते हो और उनके साथ मिलके नई ड्रिंक्स को इनोवेट कर सकते हो और काम कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको वाइन्स की बहुत अच्छी नॉलेज अगर हो जाती है, आप अलग-अलग वो डब्ल्यू सेट लेवल क्लियर कर देते हो वाइन के, तो आप definitely as a wine sommelier भी काम कर सकते हो, जिसकी इंडिया से ज्यादा अब्रॉड में बहुत डिमांड है। आप क्रूज शिप्स में काम कर सकते हो अगर आप एक अच्छा Bartender बन जाते हो या वाइन सोमिलियर बन जाते हो। एंड डेफिनेटली नॉर्मल होटल में Bartender से ग्रो करके बार मैनेजर बन सकते हो और उससे ऊपर ग्रो करके और ऊपर लेवल्स पे भी जा सकते हो। अब बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक और सबसे बड़ी बात की भैया सैलरी कितना मिलता है और कितना आप कमा लेते हो एज अ Bartender. तो अगर सीधी भाषा में एक लाइन में अगर आपको बताऊं तो अगर आप एक एंट्री लेवल जॉब अगर आप कर रहे हो, सारे डिपार्टमेंट्स को देख लो, चाहे वो शेफ हो, चाहे वो हाउसकीपिंग हो, फ्रंट ऑफिस हो, कोई सा भी हो, इवन एफ एन बी सर्विस का और एम्प्लॉयज भी हो, उनसे ज़्यादा आप कमा रहे होंगे। यानी कि एंट्री लेवल पे, लोअर लेवल पे सबसे ज़्यादा जो एक इंसान कमाता है वो है Bartender. उसका रीज़न ये होता है बिकॉज बार एक ऐसा एरिया जहाँ पे आप बहुत इंजॉय करने के लिए जाते हो अपने फ्रेंड्स के साथ वगैरह वगैरह, आप ड्रिंक करते हो तो डेफिनेटली उसके बाद क्या होता है, अगर आपने सर्विस अच्छी प्रोवाइड करी होगी तो आपको टिप्स बहुत अच्छी मिलती हैं। यानी कि जितनी की आपकी सैलरी होती है उससे दो गुना तीन गुना तक ज़्यादा आपको टिप्स भी मिल जाती हैं। वो डिपेंड करता है प्लेस टू प्लेस, किस तरीके का आपका सर्विस है, किस तरीके का क्लाइंटेल है, किस तरीके के लोग आपको आप सर्व कर रहे हो, इन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी कितनी सैलरी हो जाएगी। मोटा मोटा भी अगर मैं बताऊं तो मालदीव्स में जाके भी अगर आप यहाँ पे Bartender की तरह काम कर रहे हो तो आप आराम से साठ सत्तर अस्सी हज़ार रुपए ईजिली एक मंथ में निकाल लोगे। और ये आपके मैं इनिशियल ईयर्स की बात कर रहा हूँ, यानी कि जब आपको एक दो तीन साल का एक्सपीरियंस ही होगा। साथ ही साथ अगर आप एक क्रूज शिप में Bartender बन जाते हो तो वहां पे डेफिनेटली आप दो ढाई लाख तक भी कमा सकते हो और इवन उससे ज्यादा भी। ये सैलरीज मैं पर मंथ बोल रहा हूँ। इससे यार मोटा मोटा आप बहुत अच्छा आइडिया लगा सकते हो कि यार एज अ Bartender आप कितना अच्छा कमा सकते हो। लेकिन अगर आप केवल ये सोच के कि कितना अच्छा इसमें कमा रहे हैं, इस हिसाब से अगर आप इसको चूज करेंगे तो शायद आप इतने सक्सेसफुल ना हो पाए। अगर आपको लगता है कि yes it's a exciting career, alcohol आपको अट्रैक्ट करता है, आपको ये सारी ड्रिंक्स मिक्सिंग वगैरह ये सारी चीज़ें, ये ग्लैमरस इंडस्ट्री अट्रैक्ट करती है, तो ही आप Bartending को चूज करिए। और अगर आप इसमें बहुत अच्छा करेंगे तो ही आप डेफिनेटली बहुत अच्छा कमा पाएंगे। यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही है। अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। Instagram पे मुझे फॉलो कर लीजिए और वहाँ पे आप मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर आप Hotel Management करना चाह रहे हैं उससे रिलेटेड, या फिर आप Hotel Management कर चुके हैं, कर रहे हैं, कुछ भी हो, आप मुझे वहाँ पे जाके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, have a nice day, bye.